एक धारावाहिक जो आपकी जिंदगी बदल देगा, babosa Mere Bhagwan.
मैं ब्रह्म हूं, सृष्टि का सृजक, शक्ति का साकार रूप, परात्पर ब्रह्म, अक्षर ब्रह्म। मेरी बनाई इस सृष्टि में प्रत्येक जीव को जीवित रहने के लिए कई पड़ावों से गुजरना पड़ता है। babosa bhagwan की कृपा से प्रकाश के आत्मविश्वास में उल्लेखनीय बढ़ोतरी होती है। वो पटना शहर में होने वाले दंगल में भाग लेता है। कई पहलवानों को परास्त कर प्रकाश प्रतियोगिता के अंतिम दौर में पहुंच जाता है। दंगल का ये अंतिम दौर अंततः बराबरी पर समाप्त होता है, किंतु दंगल के नियमों की अनदेखी की जाती है और प्रकाश के प्रतिद्वंदी को विजेता घोषित कर दिया जाता है। इस फैसले से दंगल के मैदान में तनाव उत्पन्न हो जाता है तथा दोनों पक्ष एक दूसरे को मरने मारने पर उतर आते हैं। वहीं दूसरी ओर प्रकाश के परिवार के सदस्य प्रकाश के लौटने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। अभी अभी खबर मिली है कि पटना में चल रही एक पचास साल पुरानी मशहूर कुश्ती प्रतियोगिता के दौरान दर्शकों के बीच तनाव उत्पन्न हो गया। सूत्रों के अनुसार प्रतियोगिता के फाइनल मुकाबले में विजेता को लेकर हुए एक फैसले में मतभेद पैदा होने की वजह से हालात काबू से बाहर हो गए। हालात पर काबू पाने के लिए पुलिस की टीम पहुंच चुकी है। समाचार समाप्त हुए। अब सुनिए युवाओं का कार्यक्रम आज की बात।
जाने मेरा प्रकाश कैसा होगा।
चिंता के करनी, हमारा प्रकाश झगड़ा टंटा करने वालों में से नहीं है। अरे अभी आ जाएगा, और फिर उसके साथ भोला भी तो गया है।
लेकिन बाबूजी इतने बड़े झगड़े में फंसे हैं वो, उसमें से बाहर कैसे निकलेंगे?
babosa bhagwan की कृपा से हमारे प्रकाश को कुछ नहीं होगा।
बिंदनी जी जलाने से कोई फायदा होने वाला नहीं है। अरे हारे थके आवेंगे, उनके लिए खाना ना बना जाके। अरे आ जावेंगे अभी थोड़ी देर में। हाँ
जी ठीक है।
बाबूजी।
अरे प्रकाश आ गया। प्रकाश
बेटा तू ठीक तो है?
हाँ माँ, क्यों?
प्रकाश तेरे चोट तो नहीं आई ना?
नहीं तो।
चिंता करने की कोई बात नहीं है, हमारे रहते हुए प्रकाश का कोई बाल बाका नहीं कर सकता।
पर मैंने तो सुना वहां कुछ झगड़ा हो गया था
लेकिन आपको ये सब पता कैसे चला?
रेडियो पर।
बात तो सचमुच बढ़ गई थी, वो तो हम वहां से किसी तरह निकल आए।
जज लोगों के फैसले पर हंगामा हो गया था।
वो तो मौके पर हरबंस साहब पहुंच गए, नहीं तो जजों ने तो काली को चैंपियन बना दिया था।
मतलब
बात यह बाबूजी कि मुकाबला बराबरी पे खत्म हुआ था, लेकिन जज लोग ने विजेता बना दिया काली।
ये तो गलत बात है।
हाँ बाबूजी, लेकिन ये सकुशल वापस आ गए, हमारे लिए तो सबसे बड़ी बात यही है ना।
हाँ, मैं babosa bhagwan को प्रसाद चढ़ाऊंगी, प्रसाद चढ़ाऊंगी मैं।
क्या बात है, नींद नहीं आ रही? क्या हुआ आपको? देखिए, आप ठीक ठाक वापस आ गए ना, हमारे लिए सबसे बड़ी बात वही है, तो फिर चिंता किस बात की? देखो जी, आप कुशल, हम कुशल, हमारा परिवार कुशल।
मान सम्मान भी कोई चीज होती है मंजू। तुम नहीं जानती उन्होंने मेरे साथ वहां क्या क्या किया।
मुझे क्या पता, लेकिन आप ही कहते हैं ना, कुश्ती में हार जीत तो लगी रहती है, तो इसमें इतनी चिंता करने की क्या बात है?
मंजू, नियम के मुताबिक जीत मेरी हुई थी, लेकिन वो लोग मुझे जान से मारने की धमकी दे रहे।
उनकी इतनी हिम्मत, उनको कोई समझाने वाला नहीं है क्या?
समझाने की बहुत कोशिश की मंजू, लेकिन समझाने से बात और बिगड़ जाएगी। समझ नहीं आ रहा क्या करूं।
देखिए, सब ठीक हो जाएगा, अभी सो जाइए, चलिए,
नींद ही तो नहीं आ रही। जब भी आंखें बंद करता हूं उन्हीं का चेहरा, उन्हीं की बातें मेरे सामने आ जाती।
सब ठीक हो जाएगा। हाँ, अभी आप सो जाइए, चलिए।
क्या जमाना आ गया, बूढ़े माँ बाप को बेटे ने घर से बाहर निकाल।
प्रकाश बाबू, ओ प्रकाश बाबू, अरे जल्दी दरवाजा खोलो, एकदम मस्त खुशखबरी लेके आया हूं।
एक क्या हुआ? अरे भोला, क्या बात हो गई है? अंदर आ। सब ठीक ठाक तो है?
प्रकाश कहाँ है बाबूजी?
क्या बात है?
अरे कल के फैसले पे बहुत बड़ा बहस हुआ, विधायक जी भी बीच में आ गए। फिर फैसला ये हुआ कि सारी कमेटी फिर से बैठेगी और नेताजी भी रहेंगे और कोई समझौता कराया जाएगा।
हम्म, तो ये बात है।
अब सोचना छोड़ दो, जल्दी से तैयार हो जाओ और आ जाना। अगर इस बार समझौता हुआ तो इस बार तुम्हारी जीत पक्की है,
ऐसे भला क्यों होने लग गया?
क्योंकि हरबंस पहलवान भी उस मीटिंग में आ रहे हैं, इसलिए तुम्हारा समझौता मीटिंग में आना बहुत जरूरी है। इसलिए जल्दी तैयार हो जाओ, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं।
सब babosa bhagwan की कृपा है बेटा। मारे को तो पता था कि जो भी होगा सब अच्छा ही होगा। जल्दी जाओ और हमको भी खुशखबरी सुनाओ।
जी।
नहीं नहीं, देखिए जी, आप समझौता मीटिंग में नहीं जाएंगे।
बिंदड़ी, समझौते में क्यों नहीं जाएंगे?
बाबूजी, आपको पता है पिछले समझौते में क्या हुआ था? वो काली ने शंकर को बुलाया था समझौते के लिए और बाद में शंकर का कोई अता पता नहीं, पता नहीं कहाँ चला गया। और कुछ दिनों के बाद गंगा में उसका शव मिला था बहते हुए। मैं आपको कहीं नहीं जाने दूंगी बस।
अरे भोला सब पता करके आया है ना, इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा।
मुझे कुछ नहीं पता, मैंने कहा ना आप।
बिंदड़ी, एक बार बेटा फिर से सोच ले, babosa bhagwan सब ठीक करेंगे।
मंजू, ये जीत मेरे लिए बहुत जरूरी है। ये मेरी किस्मत बदल सकती है। मंजू, डरने से कुछ नहीं होगा। क्या तुम ये चाहती हो कि मैं डर के मारे घर पे बैठा रहूं?
देखिए जी, मैंने कहा ना आप कहीं नहीं जाएंगे, और अगर इस बार आप गए ना तो लौटोगे तो मेरा मरा हुआ मुंह देखेंगे आप।
ऐसा क्या हो जाएगा मंजू? समझौते में ऐसी कौन सी अनहोनी हो जाएगी? बस मैं जाऊंगा, फैसला सुनकर तुरंत वापस लौट आऊंगा। क्या तुम ये चाहती हो कि इतना अच्छा मौका मेरे हाथ से यूं ही निकल जाए?
प्रकाश, थारे को बींदनी की कसम की भी कोई परवाह ना है। मैं थारे को कहीं को नहीं जाने दूंगी। चलो यहाँ नहीं, चलो यहाँ से, नहीं चलो।
अरे माँ, अरे माँ मेरी बात तो सुनो माँ, माँ, अरे माँ लेकिन,
नहीं, मुझे कुछ नहीं सुनना, तू अंदर बैठ प्रकाश। कुछ नहीं, नहीं मैं कुछ नहीं सुनना चाहती।
अरे मेरी, अरे मेरी बात तो सुनो माँ, माँ दरवाजा खोलो,
नहीं प्रकाश, तू कहीं नहीं जाएगा।
माँ मेरी बात सुनो,
प्रकाश चुप रहो।
माँ दरवाजा खोलो, माँ दरवाजा खोलो माँ।
अरे कल के फैसले पे बहुत बड़ा बहस हुआ, विधायक जी भी बीच में आ गए। फिर फैसला ये हुआ कि सारी कमेटी फिर से बैठेगी और नेताजी भी रहेंगे और कोई समझौता कराया जाएगा। अरे सोचना क्या है, जल्दी तैयार हो जाओ और चलो। अगर आज समझौता हुआ तो तुम्हारी जीत पक्की है।
मंजू, मंजू दरवाजा खोलो। माँ, समझने की कोशिश करो माँ। माँ समझाओ ना मंजू को, हमारा वहां पहुंचना बहुत जरूरी है माँ। हम वहां नहीं जाएंगे तो हम हार जाएंगे माँ। दरवाजा खोलो माँ।
कैसा समाज है ये, कोई भी सुरक्षित नहीं है यहाँ पर, सब असुरक्षित है, कोई भी सहायता करने वाला नहीं है। कौन करेगा उनकी सहायता? कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या होगा।
बहू, क्या बोले जा रही है बेटा?
बोल रही हो, अपना दुख बोल रही हो।
दुख बाबोसा से बोल बेटा। आज ना तू इनके सामने दिया जला दे, हो सकता है वो तेरी प्रार्थना सुन ले।
देखिए माँ जी, आप मेरी सास है, माँ से कहीं बढ़कर है, आपके आदेश की अवहेलना नहीं कर सकती, लेकिन मेरी आस्था नहीं है इन पर।
बाबोसा बड़े दयालु हैं, वो सबकी सुनते हैं, सबकी भलाई करते हैं।
सुनते होंगे वो सबकी, होंगे वो दयालु, लेकिन आपने देखा है अब तो कोई कृपा की है उन्होंने हम पर?
हे babosa bhagwan, मेरी बहू पे दया करो, उसे क्षमा करो। जय babosa bhagwan.
प्रणाम बजरंगबली।
आपका कल्याण हो बाबोसा।
आपकी तो मुझ पे सदैव कृपा दृष्टि रही है बजरंगबली जी।
आप मेरे प्रिय हैं बाबोसा। मैं सदैव आप में अपनी छवि देखता हूं। मैं चाहता हूं कि त्रिभुवन में सर्वत्र लोगों को आपकी कृपा का लाभ मिले। जगत कल्याण के लिए आप अवतरित हुए हैं, तो आप जगत का कल्याण कीजिए।
मैं आपका संकेत समझ गया बजरंगबली, आप मुझे आदेश दे।
मैं आपको आदेश नहीं दे सकता बाबोसा, मात्र आग्रह कर सकता हूं।
आपका आग्रह ही मेरे लिए आदेश होगा बजरंगबली जी।
पृथ्वी लोक पर manju baisa पर आप अपनी कृपा करें, उनको आप अपना प्रतिनिधि नियुक्त करें।
manju baisa, किंतु उनकी तो मुझ पे किसी प्रकार की कोई आस्था नहीं है। जिसका मुझ पे विश्वास ना हो उसको मैं अपनी प्रतिनिधि कैसे नियुक्त करूं?
उनका मन पवित्र है, निर्मल है। वो अभिमान रहित हैं। उनके मन में भक्ति का अंकुर सरलता से पल्लवित हो सकता है। जिनका मन पवित्र हो, उनके मन में भक्ति उत्पन्न करना आपका परम कर्तव्य है। आप उनके प्रति कृपालु हो। manju baisa ही आपके कृपा की अधिकारिणी है। वो कलशहीन है। वर्तमान में उनका मन अशांत है। उनको शांति का आशीष देकर उनके संकट मोचन बनिए।
प्रणाम बजरंगबली जी। पवन पुत्र, मुझे आपकी इच्छा पूरी करनी होगी। बजरंगी का आग्रह मेरे लिए आदेश है।
दुख बाबोसा से बोल बेटा, आज ना तू इनके सामने दिया जला दे, हो सकता है वो तेरी प्रार्थना सुन ले। तेरी प्रार्थना सुन। बाबोसा बड़े दयालु हैं, वो सबकी सुनते हैं, सबकी भलाई करते हैं, सबकी भलाई करते हैं।
घी, घी कहाँ पर है? माँ जी ने घी कहाँ पर रखा है?
बिना दिए का
ऐसे क्या देख रही हो? मैं ही babosa हूँ और ये चमत्कार भी मेरा ही है। तुम किस चिंता में पड़ गई? मैं यहाँ तुम्हारी चिंता का निवारण करने आया हूँ, तुम्हें चिंता में डालने नहीं।
एक सुहागन के लिए उसके पति के रक्षा से बढ़कर और क्या चिंता हो सकती है?
अपने सुहाग के सुरक्षा की चिंता मुझ पे छोड़ दो। उसके जीवन को लेकर निश्चिंत रहो।
मैं उनके जीवन को लेकर निश्चिंत हूँ, लेकिन अपने पत्नी धर्म का क्या करूँ? आपने अपने देवत्व का निर्वाह किया, अब मुझे अपने पत्नी धर्म का पालन करने दीजिए।
संसार में पत्नी धर्म से बड़ा और कोई धर्म नहीं। तुम अपने धर्म का निर्वाह करो।
मैं आपको साक्षी मानकर शपथ लेती हूँ, जब तक मेरे पति सहकुशल घर वापस नहीं आते तब तक मैं अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगी। ये मेरा प्रण है।
तुम धन्य हो, तुम्हारा कल्याण हो।
भक्तों का विश्वास यही है, सत्य यही, इतिहास यही है।
तुम तनिक भी ना घबराओ। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ सदैव रहे।
सत्य यही, इतिहास यही है। ओ ओझल है, प्रत्यक्ष यही है, सबके सदा समक्ष यही है। जन जन का करते कल्याण babosa मेरे भगवान, babosa Mere Bhagwan, babosa मेरे भगवान, babosa मेरे भगवान।
babosa भगवान की जय हो।
माँ, बाबूजी,
तू आ गया बेटा, मेरी तो सब चिंता ही मिट गई।
उन लोगों ने मेरी सारी बातें मान ली माँ, और मुझे विजेता घोषित कर दिया।
अरे ये कैसे हुआ?
यही बात तो मुझे समझ में नहीं आ रही। मैं तो चुप ही था। वहाँ पे सब ने बोला कि आपके साथ गलत हुआ है, विजेता आप ही हैं। विधायक जी ने भी बोला कि आपके साथ अन्याय नहीं होने देंगे। मैं तो दंग रह गया माँ कि ये कैसा चमत्कार है। जो लोग कल तक मुझे हराना चाहते थे, आज वही लोग मेरे नाम की जय जयकार कर रहे हैं।
ये तो बहुत अच्छा हुआ बेटा, ये सब babosa bhagwan की कृपा है।
आप ठीक कह रही हैं माँ, ये सब babosa bhagwan की कृपा से ही हुआ है। ये खबर हमें मंजू को भी देनी चाहिए।
हाँ बेटा, अब तुम आ गए हो तो मंजू भी अपना व्रत तोड़ पाएगी, वो भी कुछ खा सकती है, उसने कुछ खाया पिया नहीं है।
क्या कह रही हूँ माँ, उसने अभी तक कुछ नहीं खाया?
हाँ बेटा।
कहाँ है मंजू? मंजू?
ऐसी बहू जिसमें सरस्वती और लक्ष्मी सबके गुण हैं। चलो बेटा, चल के उसे अपने आने और अपने जीतने की खबर दे दो। आओ बेटा।
जी पिताजी।
आप आप वापस आ गए?
आ ही नहीं गया, जीत कर आया।
सच?
हाँ, उन लोगों ने मेरी सारी बातें मान ली और मुझे विजेता घोषित कर दिया।
ये सब कुछ आपकी वजह से हुआ है। आप धन्य हैं प्रभु, आप धन्य हैं। मैं आज से आपकी भक्त हो गई।
babosa bhagwan की।
जीती रहो बेटी।
एक मिनट, मुझे पता चला है कि तुमने व्रत रखा हुआ है। कल से तुमने कुछ खाया पिया नहीं है। लो ये पानी पी।
ऐसी बहू सबको मिले।
babosa bhagwan की, babosa bhagwan की।
मेरे भगवान, मेरे भगवान, मेरे भगवान, सबका मनोरथ पूर्ण करते, दीन दुखी की पीड़ा हरते, बजरंगी के शुभ वरदान।
बाबोसा मेरे भगवान।